भगवान शिव का प्रिय महीना ये जुलाई का महीना है, लेकिन अगस्त माह 2023 भी सावन का महीना ही रहने वाला है। और इस सावन के अगस्त के महीने में तुला राशि के बारे में मैं आपको बताने वाली हूँ वो खास तारीखें, वो खास समय जो आपके लिए विशेष होने वाला है। जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel में। और आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे अगस्त माह 2023 के तुला राशि फल के बारे में, या कहें तो तुला राशि के लोगों के लिए उन समय के बारे में, उन खास दिनों के बारे में जो आपके लिए विशेष होने वाली हैं, जो आपके लिए इतनी खास होंगी कि वहां से आपके बदलाव होंगे। उन सभी चीजों के बारे में आज की इस वीडियो में मैं आपको सारी जानकारी दूंगी, तो वीडियो को लास्ट तक देखें। चैनल पर अगर आप आज पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और जुड़ जाएं मेरे चैनल के साथ, क्योंकि यहाँ आपको अपने राशि से जुड़ी हुई हर एक जानकारी समय पर या समय से पहले मिलती रहती है। तो मैं अब बात कर रही हूँ अगस्त के महीने की। तो देखिए, मैंने बताया अभी सावन का महीना, सावन का महीना जुलाई का महीना, जुलाई से सावन का महीना शुरू हुआ, लेकिन इस बार मलमास भी शुरू है। तो अगस्त का महीना वही मलमास का महीना है जब सावन का महीना इसमें भी रहेगा, तो भगवान शिव की कृपा पाने का ये समय भी रहेगा। अब मैं यहाँ ग्रहों के अनुसार आपके लिए बताने वाली हूँ कि आपके लिए कौन से खास समय होंगे, कौन सा खास दिन होगा। तो सबसे पहले मैं बात करूंगी ग्रहों के राजा सूर्यदेव के बारे में। सूर्यदेव के बारे में क्यों? क्योंकि ये ग्रहों के राजा हैं और साथ में तुला राशि के ये अधिपति हैं, लाभ भाव के, ग्यारहवें भाव के ये अधिपति हैं आपके। और इस अगस्त के महीने में सबसे विशेष जो होने वाला है वो यही होने वाला है कि आपके लाभ भाव के स्वामी आपके लाभ भाव में ही प्रवेश करने वाले हैं। अब ग्रहों का राजा ऐसे ही नहीं कहा जाता, प्रत्यक्ष रूप से देखे जाते हैं, पिता के कारक है और साथ में सबसे ज्यादा पावर देने वाले, सबसे ज्यादा ऊर्जा देने वाले ये ग्रह हैं। तो जब महीने की शुरुआत होगी तब ये आपके दसम भाव यानी कि कर्म के भाव में विराजमान होंगे। कर्म के भाव में विराजमान रहेंगे, कर्म को प्रभावित करेंगे। लेकिन यहाँ 16 अगस्त से स्थितियों में एकदम से बदलाव आ जाएगा। लाभ देखिए किस चीज से जुड़ा है। लाभ सिर्फ सिर्फ धन से नहीं जुड़ा है कि जब धन लाभ होगा तभी वो आपके लिए लाभ माना जाएगा। लाभ आपकी इच्छाओं को पूरा करने का भी होता है। आपने कुछ कामना की, आप किसी चीज को प्राप्त करना चाहते थे, आप कोई इच्छा को पूरी करना चाहते थे, तो वो भी आपके लिए लाभ ही होगा। तो अब जब लाभ भाव के स्वामी लाभ भाव में प्रवेश कर जाएंगे तो आपके लिए हर एक चीज बड़ी आसान हो जाएगी।
इस महीने में एक चीज बहुत खास होने वाली है, अपने पिता के संपर्क में ज्यादा आपको रहना है, अपने पिता की बातों को समझना है, अपने पिता की बताई गई बातों पर ध्यान देना है, क्योंकि ये पिता के कारक हैं सूर्यदेव, आपके जो ग्यारहवें भाव के स्वामी हैं। तो पिता से जानी गई बातें या पिता की बताई गई बातों से आपको अच्छी उम्मीदें बनती हुई दिखाई देंगी। भाई बहन हो गए आपके, या फिर आपकी इच्छाएं होंगी, या परिवार के सदस्य हो गए, ये सभी आपके लिए इस समय बहुत मायने रखेंगे। ऐसे में देखिए लाभ भाव कौन सा है, सूर्य का भाव है, और सूर्य जो है वो सिंह राशि के स्वामी है, यानी कि सिंह राशि में प्रवेश करेंगे। इस दौरान आपके जितने भी बड़े पिता स्वरूप आपके जो भी रिश्ते हैं, जहां आपके पिता भी आते हैं, जहां आपके चाचा भी आते हैं, जहां आपके भाई बहन भी आते हैं, जो बड़े होते हैं, क्योंकि वो पिता स्वरूप माने जाते हैं, तो उन सभी का समर्थन आपको मिलेगा। उन सभी के उससे अगर आपको नौकरी प्राप्त करनी थी, नौकरी के लिए आप प्रयास कर रहे थे, तो आपको नौकरी भी प्राप्त होगी। इसके अलावा आपकी इच्छाओं की पूर्ति तो होगी ही, साथ में ये आपके लाभ भाव के स्वामी क्या करेंगे, आपको समाज में भी सक्रिय करेंगे, समाज में आपका रुतबा बढ़ाएंगे। लोगों के बीच में बैठकर जो एक पहचान बनानी होती है, उस पहचान को ये तुला राशि के जातक इस महीने में बना पाएंगे। और ये चीजें कब से शुरू होंगी, 16 अगस्त से ये शुरू होंगी। तो ये आपके लिए वो खास समय होगा जब आपने जितनी भी मेहनत की है अपने करियर को प्राप्त करने के लिए, अपने करियर में आगे बढ़ने के लिए, अपने व्यापार में तरक्की पाने के लिए, तो वो मेहनत आपकी बिल्कुल बेकार नहीं जाएगी। उस मेहनत का रिजल्ट आपको अब 16 अगस्त से देखने को मिलेगा। इसके अलावा आपके जो काम है उसकी सराहना भी होगी, और उसकी सराहना से क्या होगा, आपकी एक पहचान बन पाएगी लोगों के बीच में। यहाँ और भी बहुत सारी चीजें होंगी जो आपके लिए लाभ देने वाली होंगी, जैसे कि शिक्षा, जैसे कि आपकी संतान, जैसे आपके रिलेशनशिप। क्योंकि क्या करेंगे सूर्य, यहाँ इस जो लाभ भाव है यहाँ से आपके पंचम भाव को देखेंगे। पांचवा भाव इन सभी चीजों से जुड़ा है, शिक्षा से जुड़ा है, संतान से जुड़ा है, रिलेशनशिप से जुड़ा है। तो क्या होगा, जो इस राशि के स्टूडेंट हैं या फिर आपकी संतान है, तो जो इस राशि के स्टूडेंट हैं, पहले मैं उनकी बताऊं तो उनको अगर अपनी शिक्षा को लेकर जरा सी भी प्रॉब्लम चल रही थी, चाहे वो फिर वाकई आपकी एडमिशन को लेकर हो या फिर आपकी किसी भी तरह की टेंशन थी, परेशानी थी, वो दूर होती जरूर दिखाई देगी, क्योंकि सूर्यदेव बहुत ज्यादा फेवर में आपके लिए रहेंगे। सूर्यदेव आपके लिए बहुत अच्छे रिजल्ट देने वाले यहाँ इस समय रहने वाले हैं, तो वो आपकी इन सभी दिक्कतों को दूर करेंगे। और अगर आपकी संतान इन चीजों से जुड़ी हुई थी तो आपकी संतान भी इस समय इन सभी परेशानियों से दूर हो पाएगी। रिलेशनशिप को आप अपने अच्छा बना पाएंगे, जिससे आपको अच्छे जो आपका पारिवारिक जीवन है उसको आप कह सकते हैं वो अच्छा रहेगा।
आपको अपनी संतान की उपलब्धियों पर गर्व होगा, ऐसे ये रिजल्ट आपको देंगे। तो बहुत अच्छा समय साबित होगा तुला राशि के लोगों के लिए, स्टूडेंट के लिए और जो इस राशि की महिलाएं हैं उनके लिए इस ग्यारहवें भाव के स्वामी की वजह से। अब दूसरा मैं बात करूंगी आपके राशि के स्वामी के बारे में। आपकी राशि के स्वामी कौन है? शुक्रदेव हैं। और शुक्रदेव कहाँ है? शुक्रदेव है कर्क राशि में। अब देखिए शुक्रदेव का इस महीने में कई बार ये राशि परिवर्तन होगा और शुक्र का ही सबसे ज्यादा होने वाला है। पहला तो देखिए शुक्र आपकी राशि के स्वामी हैं जो कि कर्क राशि में गोचर सात अगस्त को कर जाएंगे चंद्र की राशि में, ठीक है। और उसके बाद आठ अगस्त को यह क्या करेंगे, ये यहाँ पर वक्री होकर अस्त हो जाएंगे। दोनों चीजें एक साथ होती हैं, शुक्र वक्री होकर अस्त हो जाएंगे आठ अगस्त को। उसके बाद इसी महीने में अठारह अगस्त को एक और परिवर्तन होगा आपकी राशि के स्वामी का कि ये कर्क राशि में उदय हो जाएंगे, लेकिन यहाँ पर ये रहेंगे कर्क राशि में ही, यानी कि जो इनकी स्थिति है वो रहेगी कर्क राशि में ही। अब जब कर्क राशि में ये स्थिति यहाँ रहने वाली है तो आपके कहाँ होगी? आपके कर्म भाव में होगी, कर्म क्षेत्र आपका प्रभावित होगा, कर्म क्षेत्र प्रभावित होगा। और तुला राशि के लोगों के लिए मैं बता दूं, क्योंकि ये आ, आपके प्रथम भाव के अलावा, लग्नेश होने के अलावा अष्टम भाव को भी दिखाते हैं, तो सबसे बड़ी चीज तो आपको थोड़ा सा ध्यान यहाँ देना होगा कि अपने स्वास्थ्य पर आपको ध्यान देना होगा। स्वास्थ्य प्रभावित हो सकता है इस दौरान, उसका ध्यान रखें। लेकिन कुछ ऐसी चीजें होंगी जो आपके लिए अच्छी रहेंगी, जैसे कि अगर आप किसी फूड इंडस्ट्री से जुड़े हैं, हॉस्पिटैलिटी इंडस्ट्री से जुड़े हैं, तो बहुत बड़े बदलाव आने की संभावनाएं आपके लिए बनी हुई हैं। अब आपकी राशि के स्वामी जो है वो यहाँ पर बैठकर अपना जो आ, चौथे भाव पर दृष्टि डालेंगे, यानी कि कर्म भाव में बैठकर आपके परिवार के भाव पर ये दृष्टि डालेंगे। ऐसे में आपकी माता को स्वास्थ्य संबंधी दिक्कतें हो सकती है, लेकिन ये दिक्कतें ऐसा नहीं कि ये आप दिक्कतें आपको ज्यादा परेशान करेंगी। शुक्र जैसे ही उदय होंगे, क्योंकि उदय होंगे ये कर्क राशि में ही, तो ये उदय होते ही क्या करेंगे, ये आपके उस सेहत में भी सुधार लाना शुरू कर देंगे। तो आपको एक हफ्ते तक सिर्फ सावधानी रखनी है, लेकिन अठारह अगस्त से आपके लिए स्थितियों में बिल्कुल पूरी तरह से सुधार आ जाएगा। और तब ये आपके लिए जीवन में जो आपका कार्य क्षेत्र है, चाहे आप नौकरी करते हैं, बिजनेस करते हैं, दुकानदारी करते हैं, कोई भी आप काम करते हैं, उसमें आपको तरक्की मिलनी शुरू हो जाएगी। वहीं आपकी माता, आपके जो बच्चे हैं, उनसे जुड़े हुए जो भी परेशानियां थी वो भी खत्म हो जाएंगी। अब इसके अलावा देखिए, जो भी जातक इस समय किसी प्रोडक्ट्स का काम करते हैं, किसी भी प्रोडक्ट से बट, आ, बच्चों से जुड़े हुए कोई प्रोडक्ट्स अगर आप बेचते हैं, व्यापार करते हैं, एक्सपोर्ट इंपोर्ट करते हैं, तो उनको अच्छा खासा पैसा कमाने का मौका मिल जाएगा। अब जैसा कि मैंने बताया चौथे भाव पर दृष्टि सी, लेकिन अब ये उदय हो जाएंगे तो इनकी दृष्टि जो होगी वो क्या करेगी, आपको लग्जरी चीजों के लिए खरीदने के लिए आपको बहुत अच्छी साबित होगी। तो वाहन खरीदेंगे, लग्जरी वस्तु खरीदेंगे और बहुत अच्छा समय साबित हो जाएगा। घर का रेनोवेशन करा सकते हैं, अपने घर को डेकोरेट कर सकते हैं, जिससे पॉजिटिविटी आएगी। तो शुक्र आपको अच्छे रिजल्ट देंगे, बस आपको एक हफ्ते तक सावधान रहना है इस महीने में। और वो एक हफ्ता कौन सा होगा, वो होगा आपके लिए सत्रह अगस्त तक का आ, कौन से अगस्त से देखिए यहाँ आठ अगस्त से सत्रह अगस्त तक था, तो आपको सिर्फ इतने दिनों में यहाँ थोड़ी सी सावधानी रखनी है, बाकी चीजें आपके लिए अच्छी रहेंगी। अब एक और ग्रह की मैं बात करूं तो मंगल की मैं बात करूंगी। मंगल जो है वो 18 अगस्त को क्या करेंगे, कन्या राशि में आ जाएंगे। कन्या राशि यानी कि आपके बारहवें भाव में आ जाएंगे। और मंगल क्या है, आपके सप्तमेश हैं और आपके धन के स्वामी हैं और आपके बारहवें भाव में आएंगे। तो इस दौरान क्या रहेगा कि पैसों का लेन देन करते समय बस सावधानी रखें थोड़ी सी, तो अच्छा रहेगा। बाकी मंगल की जो आठवीं दृष्टि है वो आपके सप्तम पर होगी और सप्तम भाव के स्वामी की दृष्टि सप्तम भाव पर होने के कारण ये आपके जो दाम्पत्य जीवन है उसको अच्छा करेगा। जो संबंध इस दौरान इस स्वास्थ्य संबंधी परेशानी थी उनको भी ठीक करने का कार्य करेगा। तो इन चीज़ों में आपके लिए अच्छे रिजल्ट आपको मिलने शुरू हो जाएंगे। लेकिन अगर मैं गुरु की बात करूं तो देखिए गुरु और राहु दोनों ही यहाँ बैठे हुए हैं मेष राशि में। मेष राशि में इन दोनों की जो दृष्टि है वो आपके लिए शुभ रहेगी। राहु का बहुत अधिक प्रभाव मैं नहीं कहूंगी, बाकी गुरु आपके लिए अच्छे रिजल्ट देने वाले साबित होंगे इस पूरे महीने में, क्योंकि गुरु अच्छी स्थिति में बैठे हैं, गुरु एक मजबूत स्थिति में बैठे हुए हैं जो आपको अच्छे रिजल्ट देने वाले होंगे। बाकी शनि जो है, शनि शनि का जो प्रभाव है वो ठीक ठीक रहेगा। बाकी शुक्र बहुत अच्छे रिजल्ट देंगे, सूर्य बहुत अच्छे रिजल्ट देंगे और इनके प्रभाव से आपका पूरा महीना बहुत अच्छा जाने वाला है। अगर मैं बात करूं कि आप कैसे इनको बहुत अधिक मजबूत कर सकते हैं, तो इस दौरान इनको मजबूत करने के लिए आप शुक्र को सबसे ज़्यादा आप कर सकते हैं कि शुक्रवार के दिन आप माँ दुर्गा की पूजा करें और लाल पुष्प उनको अर्पित करें तो बहुत अच्छा रहेगा। केतु जो है वो आपकी राशि में बैठे हुए हैं और राहु जो है वो मेष राशि में बैठे हुए हैं, तो आप काले कुत्ते को प्रतिदिन बिस्किट वगैरह या रोटी डालना शुरू करेंगे तो इन दोनों ग्रहों का जो प्रभाव है वो निगेटिव प्रभाव वो जो है वो खत्म हो जाएगा या कम हो जाएगा। तो इन चीज़ों का आप ध्यान रखें। बाकी मैं कहूँगी ये महीने का जो मैंने डेट्स बताई हैं, जब जब ग्रह बदलेंगे वो आपके लिए अच्छे रहने वाले हैं। और ऐसी ही जानकारियों के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और शेयर करना ना।